Welcome to Wani sir's YouTube channel. और आज हम पढ़ने वाले हैं परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन की एक्सरसाइज 7.4 के कुछ और क्वेश्चंस। क्वेश्चन नंबर 7 पहले पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 में हमसे पूछा जा रहा है, in how many ways can one select a cricket team of 11 from 17 players in which only 5 players can bowl if each cricket team of 11 must include 17 bowlers. चलो मैं आपको ये समझाता हूं कि इस क्वेश्चन में क्या दिया गया है और हमें किस चीज़ का आंसर देना है। ये कहता है क्वेश्चन में कि आपके पास टोटल 17 प्लेयर्स है। कितने प्लेयर्स है? 17 प्लेयर्स। एंड ये किस गेम के प्लेयर्स है? 17 क्रिकेट प्लेयर्स है। ये लोग क्रिकेट खेलते हैं। और आपको क्या करना है, इन गिवन 17 प्लेयर्स में से आपको 11 प्लेयर्स की टीम बनानी है। कितने प्लेयर्स की टीम बनानी है? तो that means आपको 17 प्लेयर्स में से 11 प्लेयर्स को सिलेक्ट करना है। अभी जो आपको पता है एक क्रिकेट टीम जो होती है इसमें कुछ प्लेयर्स बाउलर्स होते हैं, स्पेशलाइज्ड बाउलर्स, कुछ स्पेशलाइज्ड बैट्समैन होते हैं, कोई हमारा यहाँ पे क्या होता है विकेट कीपर। गिवन दिया हुआ है ये जो 17 प्लेयर्स है ना, इन 17 प्लेयर्स में स्पेशल 4 बाउलर्स है। कितने बाउलर्स है? 4 है बाउलर्स। 17 प्लेयर्स में से 4 बाउलर्स है। जो remaining player, sorry not 4, 5, 5 bowlers है। 17 में से 5 बाउलर्स है। तो जब 17 प्लेयर्स में से 5 बाउलर्स है तो कितने आपके बैट्समैन बच गए? That 17 minus 5 which is 12। तो 17 क्रिकेट मैन में से जो है आपके 12 बैट्समैन है। आ रही ना बात समझ में? टोटल 17 प्लेयर्स है, 17 में से 5 बाउलर्स है, that's bowling जो करते हैं, और 12 बैट खेलते हैं। ओके, हमें बनानी है 17 में से 11 प्लेयर्स की टीम। क्या सर 11 प्लेयर्स की जो टीम बनानी है इसके लिए कोई कंडीशन है कि इसमें इतने बाउलर्स इतने बैट्समैन होने चाहिए? यस, इसके लिए कंडीशन है। ये कह रहा है कि जो आप 17 प्लेयर्स में से 11 प्लेयर्स की टीम बनाओगे, इन 11 प्लेयर्स में आपको 4 बाउलर्स रखना जरूरी है। 11 प्लेयर्स में से कितने बाउलर्स रखना जरूरी है? 4। तो कितने फिर बैट्समैन रखने हैं? 11 प्लेयर्स में में से आपने 4 बाउलर्स रखे तो फिर रिमेनिंग that 7 आपको रखने हैं बैट्समैन, 7 आपको रखने हैं बैट्समैन। ये काम आपको करना है सिंपली 17 प्लेयर्स में से आपको 11 प्लेयर्स का एक टीम बनाना है, जिस टीम में आपके 4 बाउलर्स होने चाहिए और सात, सात बैट्समैन। ये काम आपसे पूछा जा रहा है कि ये काम आपको करना नहीं है, ये कह रहा आपको यही काम आप कितने वेज से कर सकते हो, कितने अलग-अलग वे से कर सकते हो, in how many ways you can do this thing, ये आपको आंसर देना है। तो चलो हम इसको कहेंगे कि ये जो हमारे पास पाँच बाउलर्स हैं, जब हम, जब हमें पाँच बाउलर्स में से हमें चार बाउलर्स को चुनना है तो हम क्या करेंगे। ये तो कॉम्बिनेशन वाला क्वेश्चन है, because जब हम चीज़ों को सिलेक्ट करते हैं यहाँ ऑर्डर मैटर नहीं करता है, तो हम कहेंगे पाँच बाउलर्स में से हम चार बाउलर्स इतने वेज से कर सकते हैं, फाइव सी फोर वेज। और हमारे पास ट्वेल्व बैट्समैन है, ट्वेल्व बैट्समैन में से हमें सेवन बैट्समैन को चुनना है, तो ये वाला काम हम कितने तरीकों से कर सकते हैं, ट्वेल्व बैट्समैन में से सेवन को चुनना है, that's twelve C seven ways. लेकिन हमें चार बाउलर्स रखने हैं, सात बैट्समैन रखने हैं, डेट्स ये भी रखना है, ये भी करना है, तो इसके बीच में लगेगा एंड। आ रही बात समझ? अब इसको थोड़ा सा फॉर्मूला लिखते हैं, हम लिखेंगे इसको फोर बाउलर्स, हमने अभी क्या बोला, चार बाउलर्स को हम कितने बाउलर्स में सिलेक्ट करना है, पाँच बाउलर्स में से। Four bowlers out of five can be selected in how many ways, can be selected और can be done, this thing can be done selected in how many ways, five C four ways. हमने बोला पाँच बाउलर्स में से हम चार बाउलर्स को इतने वेज से सिलेक्ट कर सकते हैं। एंड सेवन बैट्समैन, because हमें टोटल अलेवन प्लेयर्स की टीम बनानी है, इसमें चार बाउलर्स रखे तो सात बैट्समैन रखने हैं, and seven batsman can be selected in how many, and seven batsman out of कितने में से, टोटल थे सत्रह प्लेयर, सत्रह में से पाँच बाउलर्स है तो ट्वेल्व है आपके batsman, seven batsman out of twelve can be selected in how many ways, twelve C seven ways, बारह में से सात को चुनना है। तो हम लिखेंगे लास्ट में फाइनल आंसर क्या देना है, चार बॉलर्स को भी चुनना है, सेवन बैट्समैन को भी चुनना है। देयरफॉर बाय फंडामेंटल, एफ से फंडामेंटल, पी से प्रिंसिपल ऑफ मल्टीप्लिकेशन, एम से multiplication, total number of ways of selecting 11 players from 17 is. Fundamental principle of counting क्या कहता है कि हमें एक्चुअली 11 प्लेयर्स को सिलेक्ट करना था टोटल 17 प्लेयर्स में से, लेकिन विथ कंडीशन, उस कंडीशन क्या थी, चार बाउलर्स और सेवन बैट्समैन होने चाहिए थे। हमने बोला कि बाउलर्स वाला काम हम कितने वे से कर सकते हैं, five C four ways, okay. And है ना बीच में, एंड का मतलब होता है मल्टीप्लिकेशन परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन में, और बैट्समैन वाला काम हम कितने वे से कर सकते हैं, ट्वेल्व सी सेवन वेज। अब इस चीज को हम सिंप्लीफाई करेंगे तो हमें मिलेगा आंसर।
इस चीज़ को मैं थोड़ा सा यहाँ मिटा देता हूँ ताकि यहाँ पे कुछ स्पेस बन जाए फर्दर लिख राइटिंग के लिए। देखो बेटा करो सिर्फ फाइव सी फोर, मैंने कल बोला कि एन सी आर के लिए आपके फोर फार्मूला है, एन फैक्टोरियल अपॉन में एन माइनस आर का whole factorial into R factorial, उसका भी आप यूज़ कर सकते हो। दूसरा मैंने, मैंने बोला फाइव को आप कितने प्लेस तक एक्सपेंड करोगे, फोर प्लेस तक, दैट्स व्हाट दैट जो आर है वहाँ तक उतने प्लेसेस तक उतने टर्म्स तक उसको एक्सपेंड करना है, एक तो वो तरीका। और दूसरा हमने ये भी पढ़ा था N C N minus one, वो होता है एन सी के इक्वल। चलो मैं वैसे ही करता हूँ, five C four means five factorial को हमें चार टर्म्स तक एक्सपेंड करना है, एक दो तीन चार, because यहाँ पे आर क्या है फोर, अपॉन में जो है वो पूरा एक्सपेंड करना है, four times three times two times one, बीच में मल्टीप्लिकेशन है। ट्वेल्व सी सेवन का मतलब हुआ ट्वेल्व को कितने टर्म्स तक एक्सपेंड करना है, सेवन टर्म्स तक। चलो करेंगे ट्वेल्व को seven, twelve times eleven times ten times nine times eight times seven, कितना हुआ वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स और एक सिक्स, सेवन प्लेसेस तक हमें ट्वेल्व फैक्टोरियल को एक्सपेंड करना है। अपॉन में है सेवन, तो सेवन फैक्टोरियल पूरा एक्सपेंड करना है, seven times six times five times four times three times two times one. अब देखो, देखते हैं क्या किससे कैंसिल आउट होगा। देखो टू टू से कैंसिल आउट, थ्री थ्री से कैंसिल आउट, फोर फोर से कैंसिल आउट, तो यहाँ ओनली बचा फाइव, हमारा बचा यहाँ पे फाइव। ओके, यहाँ देखो पहले सेवन सेवन से कटेगा, सिक्स सिक्स से कटेगा, और क्या कटेगा, देखो कैसे मैं कटूंगा। फाइव टू ज़ा कितना हुआ टेन, फाइव टू ज़ा कितना हुआ टेन, टेन से कटेगा। ओके, और क्या फोर थ्री ज़ा, फोर थ्री ज़ा कितना होता है ट्वेल्व, ट्वेल्व को मैं ट्वेल्व से कैंसिल, समझ आ रही है बात। तो यहाँ बचा अलेवन और नाइन, दैट्स अलेवन टाइम्स नाइन, ये आपका हुआ फाइव ऐसे ही, अलेवन नाइन ज़ा नाइन्टी नाइन, यहाँ पे हमें आंसर मिलेगा फाइव नाइन ज़ा forty five, four carry, five nine forty five, again plus four, that's four ninety five. ये जो आपसे को काम दिया गया था कि ये सेवनटीन प्लेयर्स में से आपको अलेवन प्लेयर्स को सिलेक्ट करना था, जिन अलेवन प्लेयर्स में चार बॉलर्स होने चाहिए थे और सेवन बैट्समैन, ये काम आपसे पूछा गया था, ये आप कितने अलग-अलग वे से कर सकते हो, और आपने इसका आंसर दिया कि मैं ये वाला काम फोर हंड्रेड नाइन्टी फाइव डिफरेंट वे से कर सकता हूँ। करते हैं question number eight of this exercise. Question number eight में हमसे क्या पूछा जा रहा है, a bag contains five black and six red balls, five black and six red balls, determine the number of ways in which two black and three red balls can be selected. बहुत आसान क्वेश्चन है। हमने दिया गया है कि एक ऐसा बैग है एक बैग ऐसा है जिस बैग में फाइव ब्लैक बॉल्स हैं, फाइव ब्लैक बॉल्स है और सिक्स रेड बॉल्स है। से B stands for black, R stands for red. एक बैग में फाइव ब्लैक और सिक्स रेड बॉल्स है। आपको इस बैग से निकालनी है बॉल्स, आपको इस बैग में हाथ डालना है और हाथ डाल के बॉल्स बाहर निकालनी है। लेकिन कितनी बॉल्स निकालनी है ये क्वेश्चन में हमसे पूछा, आपसे पूछा जा रहा है कि यहां से आपको दो black balls, to black balls निकालनी है और थ्री रेड बॉल्स निकालनी है। आपको इस बैग से टू ब्लैक बॉल्स निकालनी है और थ्री रेड बॉल्स निकालनी है। लेकिन अब हमसे पूछा, ये नहीं पूछा जा रहा है कि आप निकालो यहां से टू ब्लैक और थ्री बॉल्स, हमसे ये पूछा जा रहा है अगर आपको इस बैग से टू ब्लैक बॉल्स और थ्री रेड बॉल्स निकालनी हो तो आप ये काम कितने अलग-अलग वे से कर सकते हो। देखो ये फाइव ब्लैक बॉल्स है, हम इसको मान सकते हैं B one, B two, B three, B four, five, B five. ये six red balls R one, R two, R three up to R six. आपको दो ब्लैक बॉल्स निकालनी है, हम इसे कहेंगे from the given five black balls हमें दो ब्लैक बॉल्स निकालनी है। ये काम हम कितने वे से कर सकते हैं, because here order doesn't matter, that is पांच में से दो निकालना, that is five C two ways. And है बीच में, इन सिक्स रेड बॉल्स में से हमें कितनी रेड बॉल्स निकालनी है, तीन रेड बॉल्स, तो सिक्स रेड बॉल्स में से हमें तीन रेड बॉल्स निकालनी है। हम इसे कहेंगे कि ये वाला काम हम इतने वे से कर सकते हैं, कितने way, six C three ways. It is simply selection. Selection का मतलब होता है दूसरा नाम combination. Combination of six object, six balls taken three at a time. और फिर इसे आंसर में लिख देंगे, क्या लिखेंगे हम यहाँ पे अब फॉर्मली थोड़ा लिखेंगे, two black balls, two black balls out of how many, कितनी है total, out of five can be selected in how many ways. पांच ब्लैक बॉल्स में से, पांच काली बॉल्स में से हम दो काले बॉल्स को कितने वे से, अलग-अलग वे से सिलेक्ट कर सकते हैं। That's can be selected in how many ways, five C two ways. पांच में से दो को सिलेक्ट करना। सिमिलरली, सिमिलरली रेड बॉल्स जो है ना, red balls, similarly red balls can be selected in how many ways, कितनी रेड बॉल्स, तीन। Similarly three red balls can be selected in six C three ways. छह में से तीन को चुनना। हम लिखेंगे answer therefore by fundamental, F से मतलब fundamental principle, principle of multiplication, total number of ways of selecting, total कितने तरीकों से हम ये काम कर सकते हैं दो ब्लैक बॉल्स और थ्री रेड बॉल्स को सिलेक्ट करने का, total number of ways of selecting two black and three red balls is, क्या कहता है आपका फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग? मैं यहाँ थोड़ा सा मिटा देता हूँ, चलो यहाँ पे मिटा देते हैं, इतने से काम बन जाएगा। देखो यहाँ से आप लोग यहाँ पे आइएगा, कंटिन्यू करेंगे यहाँ पे, तो दो ब्लैक बॉल्स को फाइव ब्लैक बॉल्स में सिलेक्ट करना, that is five C two is, and red balls को भी निकालना है तो इसलिए मल्टीप्लिकेशन लगेगा। सिक्स सी थ्री वेज से हम थ्री रेड बॉल्स को सिक्स रेड बॉल्स से सिलेक्ट कर सकते हैं। Five C two means simple वाले फॉर्मूला यूज करेंगे। फाइव को एक्सपेंड करने हैं कितने टर्म्स तक, टू टर्म्स तक, दैट्स फाइव टाइम्स फोर, अपॉन में लिखना होता है टू फैक्टोरियल पूरा टू टाइम्स वन, बीच में सिक्स को एक्सपेंड करेंगे कितनी टर्म्स तक, थ्री टर्म्स तक, थ्री तक नहीं थ्री टर्म्स तक, that is six एक टर्म होगी, फाइव दूसरी टर्म, चार तीसरी टर्म होगी, थ्री टर्म्स तक। नीचे है थ्री, थ्री का मतलब थ्री फैक्टोरियल पूरा एक्सपेंड करना है। अब देखो यहाँ पे टू वन ज़ा टू, टू ज़ा फाइव, टू ज़ा आपका आ गया टेन न्यूमरेटर में, यहाँ आपका क्या हो जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स कैंसिल आउट होगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी बचेगा, टेन ट्वेंटी कितना बनेगा टू हंड्रेड। तो ये वाला काम आप कितने वे से कर सकते हो, कौन सा काम, फाइव रेड बॉल्स में से आपको दो रेड बॉल्स को चुनना था और सिक्स सॉरी सिक्स रेड बॉल्स में से तीन रेड बॉल्स और फाइव ब्लैक बॉल्स में से दो ब्लैक बॉल्स को चुनना था। ये काम हम कितने अलग अलग वे से कर सकते हैं, टोटल इन 200 वेज। ये आपके हुआ क्वेश्चन नंबर एट का सोल्यूशन। अब हम एक्सरसाइज 7.4 का क्वेश्चन नंबर 9 सॉल्व करते हैं। ये इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। जब आपने टेंथ पास किया हो, टेंथ तक सबके पांच सब्जेक्ट सेम होते हैं, लेकिन जब आपने टेंथ, अ, एग्जाम पास किया हो तो फिर आपको जब अलेवेंथ में एडमिशन लेना हो तो पहली, पहला जो काम होता है ना स्टूडेंट का, आप स्ट्रीम चेंज करो। आप कौन सी स्ट्रीम ले रहे हो, क्या आप साइंस स्ट्रीम ले रहे हो, क्या आप, अ, साइंस में नॉन मेडिकल ले रहे हो, मेडिकल ले रहे हो, या आप मेडिकल प्लस मैथ ले रहे हो, या आर्ट्स ले रहे हो, या कॉमर्स। या अगर आपको आर्ट्स ही लेना है, साइंस ही लेना है, जैसे कि अगर आपको आर्ट्स लेना है, आर्ट्स में से कौन कौन subject, because there are various options, science में भी आपके वेरियस ऑप्शंस होते हैं। तो ये काम, ये चीज़ आप, इस चीज़ से आप गुजरे हो। तो चलो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं जो हमारा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, हमारे हमसे रिलेटेड क्वेश्चन है। देखो क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है, in how many ways can a student choose a program of five courses. Program of five courses mean means simply a stream, एक स्ट्रीम जैसे साइंस स्ट्रीम, उसमें कितने सब्जेक्ट्स होते हैं, पांच। वैसे ये कह रहा है कि एक स्टूडेंट को एक स्ट्रीम चुननी है जिस स्ट्रीम में पांच सब्जेक्ट्स, कोर्सेज है हियर मतलब सब्जेक्ट्स, जिसमें उसके पांच सब्जेक्ट्स होने चाहिए। कितने गिवन सब्जेक्ट्स हैं? If nine courses are available, given कितने सब्जेक्ट्स है? नाइन। नाइन में से उसे पांच सब्जेक्ट्स को चुनना है। चलो अगर इतना लिखा होता हम कहते हैं nine C five is answer, लेकिन इसमें कुछ एक्स्ट्रा लिखा है and two specific courses are compulsory for every student. चलो इस क्वेश्चन को मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ। स्टूडेंट को गिवन दिए जा रहे हैं नाइन कोर्सेज। कोर्सेज को से आप यहाँ समझो सब्जेक्ट, जैसे physics, chemistry, math, bio, English, वैसे आपके नाइन कोर्सेज टोटल है। लेकिन इन नाइन कोर्सेज में ये लिखा गया है कि टू है इसमें, दो कोर्सेज में स्पेसिफिक है, टू स्पेसिफिक कोर्सेज, और सेवन है आपके ऑप्शनल। इन्हें क्या कहेंगे? ऑप्शनल। That is in seven में से आप किसी को भी चुन सकते हो। स्पेसिफिक से मतलब यहां पे ये आपके लिए कंपलसरी है। जैसे आप इलेवेंथ में आ गए, आपको, आपको पूछा गया है, पूछ, आ, आपसे पूछा गया कि आपको पांच सब्जेक्ट्स चुनने हैं, लेकिन पांच सब्जेक्ट्स में से आपको सिर्फ चार सब्जेक्ट्स की चॉइस दी जाएगी। एक सब्जेक्ट आपको कंपलसरी लेना है, वो कौन सा है? इंग्लिश। या कहीं पे आपको, आ, कहीं पे आपसे पूछा जा रहा है कि आपको पांच सब्जेक्ट्स लेने हैं, लेकिन पांच में से आपको बस तीन ऑब्जेक्ट्स ऑप्शनल है जिनको आप खुद से चुन सकते हो, खुद की मर्जी से चुन सकते हो, लेकिन दो सब्जेक्ट्स आपके लिए कंपलसरी है, जैसे इंग्लिश और हिंदी या इंग्लिश और उर्दू। आ रही ना बात समझ में? ऐसे ये यहाँ पे दिया गया है कि नाइन कोर्सेज अवेलेबल है, लेकिन नाइन कोर्सेज में से दो स्पेसिफिक कोर्सेज है जिनको लेना कंपलसरी है। चाहे कोई स्टूडेंट कोई भी स्ट्रीम ले ले, कोई भी स्ट्रीम ले ले, कोई भी फाइव सब्जेक्ट्स ले ले, लेकिन पांच में से ये दो होना जरूरी है। सो दो, इन दो में से यही दो चुनने हैं, तो ये ए हो गया टू सी टू एस। इनको हम कितने वे से बेटा, ये दो आपको सब्जेक्ट्स यहीं से दिए जा रहे हैं कि इन दो को लेना जरूरी है, तो इनको आप कितने वे से ले सकते हैं? एक ये तो लेना है, ओके। अब यहां पे हमारे कितने सब्जेक्ट्स है? सेवन, लेकिन ये ऑप्शनल है। यहां पे आपको टोटल कितने सब्जेक्ट्स चुनने हैं? पांच। पांच में से आपने दो चुने, अब कितने ब-, चुनने हैं? तीन। सो तीन कहां से चुनने हैं? इन सेवन ऑप्शनल ऑब्जेक्ट्स में। बात आ रही ना समझ में? टोटल है नाइन कोर्सेज, नाइन में आपको पांच कोर्सेज चुनने हैं, लेकिन पांच में दो कंपलसरी है, ये दो लेना जरूरी है। आ रही ना बात समझ में? तो ये दो लिए आपने, अब आपको कितने लेने हैं? टोटल बनने चाहिए पांच, तो तीन और लेने हैं, तीन यहां से लेने हैं ऑप्शन सात ऑप्शनल में से। तो इन सेवन ऑप्शनल कोर्सेज में से आपको तीन कोर्सेज को चुनना है, लेकिन ये काम आप कितने अलग-अलग वे से कर सकते हो? That's the question, that's matters. So seven optional subjects में से आपको तीन, अ, ऑप्शनल कोर्सेज को चुनना है, ये काम हम कितने वे से कर सकते हैं? सेवन सी थ्री वेज। तो ऑलमोस्ट क्वेश्चन का सोल्यूशन हो गया। टू स्पेसिफिक कोर्सेज को हम टू सी टू वे से कर सक-, अ, सेलेक्ट कर सकते हैं, इतने वे से चुन सकते हैं। और सेवन ऑप्शनल में से तीन ऑप्शनल सब्जेक्ट्स को कितने वे, वे से सिलेक्ट कर सकते हैं? सेवन सी थ्री वे, थ्री प्लस टू आपके टोटल फाइव कोर्सेज हो गए। तो इस चीज़ को लिखेंगे From the two specific courses, जो खास कोर्सेज है, जो खास सब्जेक्ट्स है, जैसे आपके इंग्लिश, हिंदी, इंग्लिश, उर्दू होता है, from the two specific courses, मैं ये नहीं लिखूंगा, मैं लिखूंगा two specific courses, two specific courses taken, दो है स्पेसिफिक कोर्सेज, लेकिन दो में से हमें, हमें कितने कोर्सेज स्पेसिफिक लेने हैं, दो को ही, taken two at a time can be selected in how many ways, can be selected in two C two ways. यही है ना, दो में से दो को चुनना, लेकिन यहाँ पे क्या है, ऑर्डर मैटर नहीं करता है। जैसे आपका इंग्लिश और हिंदी हो गया, अगर कोई कहेगा मैंने स्पेसिफिक कोर्सेज में से इंग्लिश और हिंदी लिया, लेकिन दूसरा कहेगा कि मैंने स्पेसिफिक कोर्सेज में से हिंदी और इंग्लिश लिया, सो इन दो सब्जेक्ट्स के नाम्स, इनके नेम्स की पोजीशन बदलने से ये नई सिलेक्शन नहीं बनती है, इसलिए ये कॉम्बिनेशन, अगर इसमें ऑर्डर मैटर होता मैं लिखता टू पी टू, आ रही बात में, ओके। एंड अब कितने कोर्सेज हमें बच रहे हैं टोटल में से, नाइन में से दो स्पेसिफिक अलग ही है तो बच रहे हैं सात, सात में से हमें कितने चुनने हैं, दो तो हमने चुनने हैं, टोटल फाइव चुनने हैं, तो अब ये तीन चुनने हैं हमें, तो सात में से and remaining, and remaining seven optional and remaining sorry three optional courses out of how many, हमें रिमेनिंग और कितने कोर्सेज चुनने हैं, दो तो हमने चुने, तीन कोर्सेज और चुनने हैं, लेकिन वो ऑप्शनल वहां पे हमारी मर्जी चलती है। And remaining three optional courses out of seven can be selected, उनको हम कितने वे से सिलेक्ट कर सकते हैं, can be selected in seven C three ways, because सात में से तीन को चुनना। अब हम लिखेंगे टोटल ये वाला काम हम कितने वे से कर सकते हैं, वो हम आंसर में लिखेंगे। देयरफॉर बाय फंडामेंटल, एफ से मतलब फंडामेंटल, पी से मतलब principle of multiplication, total number of ways, total number of ways. यहां तक अभी तक हम बात कर रहे थे अलग अलग स्पेसिफिक कोर्सेज से कितने वे से चुना जा सकता है, ऑप्शनल कोर्सेज को कितने वे से चुना जा सकता है। अब हम लिखेंगे टोटल फाइव कोर्सेज को कितने वे से चुना जा सकता है। Therefore by fundamental principle of multiplication, total number of ways of selecting five courses, of selecting, of selecting five courses Is equal to किसके इक्वल है? स्पेसिफिक कोर्सेज को कितने वे से चुना जा सकता है? दो में से दो को चुनना, एंड हमें ऑप्शनल भी चुनने हैं ना, तो इसलिए बीच में मल्टीप्लिकेशन लग, लगेगा। सात है ऑप्शनल कोर्सेज, सात में से हमें तीन को चुनना है, that seven C three ways. Two C two मैंने पढ़ा रखा है, एन सी एन वन के इक्वल होता है, टू सी टू आपका वन आएगा। सेवन सी थ्री, सेवन को कब तक एक्सपेंड करना है? थ्री प्लेसेस तक, बिकॉज इसका यहाँ पे आर थ्री है। Seven times sorry six times five, three place तक। अब यहाँ पे नीचे three factor three times two times one, three two ज़ा सिक्स, सिक्स सिक्स से कटेगा, तो आपके कितना बचा है? वन से मल्टीपल करने पे कुछ नहीं बनता है, यहाँ पे बचा सेवन फाइव ज़ा। तो इस बच्चे को जिसे पांच कोर्सेज चुनने थे from the given nine courses, जिनमें से दो कंपलसरी लेने थे, दो स्पेसिफिक कोर्सेज, सेवन उसके ऑप्शनल बचते थे, सेवन में से तीन, ये काम ये कितने वे से कर सकता है? थर्टी फाइव वेज से। ये इसके साथ आपके परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन की एक्सरसाइज सेवन पॉइंट फोर कंप्लीट हो गई। इसके साथ ओवरऑल हमारा चैप्टर ही कंप्लीट हुआ। अब इसमें बच रही है मिसलेनियस एक्सरसाइज। उस मिसलेनियस एक्सरसाइज में आपको अगले लेक्चर्स में करवाऊंगा। ओके, तो अगर अभी तक परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन में कहीं पे भी कंफ्यूजन हो तो कमेंट में लिखिएगा। अगर समझ में आया हो तो लाइक शेयर करना भूलिएगा मत।